Haryana at nine P news channel में आपका स्वागत है। आइए आपको कराते हैं खबरों से अपडेट। दस मिनट की बारिश से ईंट भट्टा संचालकों को लाखों का नुकसान। ईंटों का रेट पहुंचा सात हजार पार। खरखौदा एरिया में रविवार को मात्र 10 मिनट की बारिश, तूफान व ओलावृष्टि के कारण एक तरफ जहां किसानों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है, वहीं दूसरी तरफ ईंट भट्टा संचालकों को भी भारी क्षति हुई है, क्योंकि एनजीटी के आदेशों के मुताबिक भट्टों में अग्नि छोड़ने पर रोक है, जिसके चलते केवल कच्चा माल तैयार किया जा रहा था, क्योंकि लॉकडाउन के दौरान काम पूरी तरह से बंद रहा था। लेबर भी अपने घर चली गई थी। अब किसी तरह से लेबर को भट्टे पर लाकर कच्चा माल तैयार किया जा रहा था, ताकि जैसे ही एनजीटी भट्टों में अग्नि छोड़ने की अनुमति देगी तो ईंटों की पकाई का काम शुरू किया जाएगा। ईंट भट्टा एसोसिएशन के पूर्व प्रधान अनूप दहिया ने बताया कि रोहना व आसपास के क्षेत्रों में आई तेज बारिश व आंधी तूफान के साथ हुई ओलावृष्टि में जहां दो लोगों की जान चली गई, वहीं दूसरी तरफ ईंट भट्टा संचालकों की लाखों रुपए की कच्ची ईंटें बर्बाद हो गई, जिससे अब उन पर दोबारा से खर्च कर कच्चा माल तैयार करने का दबाव बनेगा। प्रदेश सरकार द्वारा ईंट भट्टा संचालकों को भी राहत दी जानी चाहिए व उनकी आर्थिक मदद की जानी चाहिए। उन्होंने बताया कि लॉकडाउन से पहले ईंटों का जो भाव पाँच हजार रुपये प्रति हजार ईंटों का था, अब वह सात हजार के पार हो गया है, जिससे ईंट भट्टा संचालकों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। ओलावृष्टि के कारण खुरमपुर व रोहना गांव सहित कई गांवों में किसानों को भारी नुकसान हुआ है। कई किसान ऐसे हैं जिन्होंने पछेती धान की रोपाई की थी, जिन्होंने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत फसल का बीमा भी करवाया हुआ है, लेकिन पिछले दो दिनों से किसान ओलावृष्टि में बर्बाद हुई अपनी फसल की सूचना देने के लिए कभी बैंक तो कभी कृषि कार्यालय में शिकायत करने के लिए पहुंच रहे हैं, लेकिन अधिकारी उनकी नहीं सुन रहे। अधिकारी जिस कंपनी का नाम बता रहे हैं खरखौदा क्षेत्र में उस कंपनी का कोई कर्मचारी बैठा ही नहीं, जिससे किसानों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। खुरमपुर गांव के पूर्व सरपंच नरेंद्र दहिया का कहना है कि खुरमपुर गांव में धान उत्पादक किसानों को ओलावृष्टि में भारी क्षति हुई है, लेकिन किसानों को ये नहीं पता कि वे प्रधानमंत्री किसान फसल बीमा योजना का लाभ कैसे व किसको शिकायत करके लें, क्योंकि ना तो कृषि विभाग के अधिकारी उनकी सुन रहे हैं और ना ही बैंक अधिकारी। किसानों ने मांग की है कि ओलावृष्टि से बर्बाद हुई फसलों के नुकसान की गिरदावरी करा के किसानों को फसल बीमा उपलब्ध करवाया जाए। लगातार खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Haryana at 9 PM news channel. नमस्कार।